To my channel Smartiee zone. So guys, JPSC की तरफ से एक नोटिफिकेशन यहाँ पर आउट कराया गया है। यहाँ पर बिहार के लोग भी एलिजिबल है, ऑल इंडिया से यहाँ पर फॉर्म फिलअप हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पर जानेंगे इसके बारे में कि आपकी सैलरी क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, कितना यहाँ पर पोस्ट है, सभी कुछ यहाँ पर डिटेल में आपको बताने वाला हूँ कि फुल सिलेबस एग्जाम पैटर्न आपका क्या रहेगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना अपने दोस्तों में। तो यहाँ पर क्या है, हम लोग स्टार्ट करते हैं वैकेंसी से। वेरियस पोस्ट में यहाँ पर वैकेंसी है। तो इधर आपका यहाँ पर पोस्ट का नाम लिखा है और किस विभाग में वैकेंसी है वो भी मेंशन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लाइक और शेयर जरूर से कर देना। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि जो वैकेंसी दिया गया वो कितनी है यहाँ पे। सो यहाँ पर देख सकते हो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग यहाँ पर वैकेंसी है। इधर आपका विभाग का नाम मेंशन है और इधर यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि कितना पद है। तो यहाँ पर देख सकते हो चौवालीस इसके लिए निकाली गई है। पुलिस की बात करें तो पुलिस की कितनी वैकेंसी है यहाँ पर, चालीस वैकेंसी है। और इधर आपका यहाँ पर कैटेगरीज बाई मेंशन है, ठीक है, कैटेगरीज वाइज मेंशन है कि कौन कौन सी कैटेगरी की कितनी वैकेंसी है। तो हम लोग यहाँ पर वैकेंसी टेबल एक बार देख लेते हैं बस, उसके बाद यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है, क्वालिफिकेशन है, ये सब देख लेंगे। तो ये देख सकते हो यहाँ पर झारखंड शिक्षा में शिक्षा सेवा वर्ग टू में भी यहाँ पर पोस्ट निकाला गया है, तो इसकी यहाँ पर इकतालीस पोस्ट है, ठीक है। और पुलिस विभाग में भी यहाँ पर निकाला गया है, तो उसकी पोस्ट मैंने उधर आपको दिखा दिया। और सहायक नगर आयुक्त आयुक्त का यहाँ पर पोस्ट निकाला गया है, देख सकते हो। कार्यपाल पद अधिकारी का यहाँ पर पोस्ट है, तो इसका पैंसठ यहाँ पर टोटल पोस्ट दिया गया है। बाकी आपका यहाँ पर कैटेगरी वाइज मेंशन रहता है, जैसे कि मैंने ऊपर आपको दिखा दिया। ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हो इकतालीस पोस्ट है। हम टोटल पोस्ट की बात कर ले कितनी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है इन सारे अगर पदों पे बात करें तो यहाँ पर कुल जो पोस्ट है वो यहाँ पर दो सौ बावन है, ठीक है। तो टोटल मिलाकर आपका दो सौ बावन वैकेंसी है, जिसमें कि ये सारी पोस्ट के लिए वैकेंसी है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर, जैसे कि इसका आ, क्या रहेगा, आपका फॉर्म फिलअप कब से होने वाला है और जो आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन वो क्या मांगा गया है। तो उससे पहले आप यहाँ पर ये देख लो कि जो आपका सैलरी है वो क्या यहाँ पर दिया गया है। इधर आपका यहाँ पर सैलरी मेंशन है, जितनी भी पोस्ट के लिए आपकी वैकेंसी आई है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर तिरानवे सौ से लेकर आपका जो वेतन रहने वाला है यहाँ पर चौंतीस हज़ार आठ सौ रहने वाला है, ठीक है। तो यानी कि चौवन सौ ग्रेड पे का भी पोस्ट है इसमें और आपका यहाँ पर अड़तालीस सौ ग्रेड पे का भी पोस्ट है, ठीक है। तो ज़्यादातर आपका यहाँ पर चौवन सौ जो ग्रेड पे है उन्हीं पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी है, देख सकते हो ज़्यादातर उसी के बारे में यहाँ पर मेंशन है। और आपका यहाँ पर अड़तालीस सौ ग्रेड पे वाले के भी यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिस भी आप यहाँ पर पोस्ट के लिए भरना चाहते हो उसके यहाँ पर सैलरी मेंशन है, इधर आपका यहाँ पर पोस्ट का नाम मेंशन है, ठीक है। तो आप पोस्ट वन बाई वन करके आप देख लेना, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आप पोस्ट को जिस भी पोस्ट को आप प्रेफरेंस देना चाहते हो दे सकते हो। हम बात करते हैं यहाँ पर और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो आपका यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर ग्रेजुएशन मांगा गया है, ठीक है। कब तक, जब तक आपके यहाँ पर फॉर्म फिलअप हो रही है उस डेट तक आपको यहाँ पर रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर उस डेट तक आपका रिजल्ट आ जाता है तो बिल्कुल आप यहाँ पर एलिजिबल हो इसमें फॉर्म फिल करने के। हम बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट यहाँ पर दिया गया है इक्कीस साल आपका मिनिमम होना चाहिए और पच्चीस साल आपका मैक्सिमम एज लिमिट होना चाहिए, ठीक है। और एज की गणना की यहाँ पर बात करें तो कट ऑफ डेट यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है, देख सकते हो ये आपके यहाँ पर कट ऑफ डेट मेंशन है, ओके।
यहाँ तक आपका जो एज की गणना है ये आपका न्यूनतम उम्र की यहाँ पर कट ऑफ डेट मेंशन करा गया है। देख सकते हो यहाँ पर जो भी आपका डेट है, यानी कि आपका जो यहाँ पर कट ऑफ डेट है वो मेंशन है। देख सकते हो जो न्यूनतम उम्र की जो गणना होने वाली है उसकी यहाँ पर तिथि जो दी गई है वो आप देख सकते हो एक तीन दो हज़ार इक्कीस दी गई है, ठीक है। तो इसके बेसिस पे आपका यहाँ पर जो आपका एज लिमिट होगा वो डिसाइड होगा। हम बात करें अपर एज लिमिट की तो यहाँ पर देख सकते हो आपको रिजर्वेशन भी मिल रहा है। यहाँ पर अपर एज लिमिट जो है वो अनरिजर्व का थर्टी फाइव रखा गया है। बाकी जो यहाँ पर रिजर्वेशन वाले हैं उनके लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है अपर एज लिमिट, ठीक है। जैसे कि आपका एक्सट्रीमली बैकवर्ड जो यहाँ पर क्लास में आते हैं उनका थर्टी सेवन ईयर रखा गया है एज लिमिट, यानी कि दो ईयर का आपका एज लिमिट रिलैक्सेशन मिल रहा है। वहीं नीचे देख ले तो आपके फीमेल कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर thirty eight year age limit रखा गया है। तो ये आपका यहाँ पर जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ पर एज लिमिट मेंशन है विथ रिलैक्सेशन, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। बात करें कि नंबर ऑफ अटैम्प्ट कितने बार आप दे सकते हो इसके इस एग्जाम को, तो यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर दिया है there shall be no limitation on number of attempt, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी लिमिटेशन नहीं रखा गया है। हम अगर बात करें नंबर ऑफ अटैम्प्ट की तो जो एज लिमिट में आपको आरक्षण मिल रहा है वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो झारखंड के यहाँ पर रहने वाले हैं वही ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप दूसरे स्टेट से भरते हो फॉर्म तो आप वहाँ पर एज रिलैक्सेशन नहीं ले पाओगे, आप एज अ जनरल कंसीडर किए जाओगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर मेंशन है। ऊपर से जो आपका यहाँ पर अब पुलिस विभाग में जो वैकेंसी है उसके बारे में हम बात करें तो उसके लिए यहाँ पर ये लंबाई दे दिया गया है, एक सौ पैंसठ दिया गया है मेल के लिए, ठीक है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। और हम बात करें अगर एस सी एस टी के लिए तो यहाँ पर एक सौ बासठ दिया गया है, ठीक है। वहीं अगर हम फीमेल की बात कर ले तो एक सौ पचपन यहाँ पर दिया गया है। बाकी आप यहाँ पर नीचे देख सकते हो ये आपका अनारक्षित के लिए, बाकी एस सी एस टी के लिए यहाँ पर एक सौ बावन सेंटीमीटर लंबाई दी गई है। तो ये सारे कुछ यहाँ पर मेंशन है। और जो फीमेल के लिए यहाँ पर चेस्ट होता है वो 81 सेंटीमीटर माना मांगा गया है एक्सपेंडेड, और बिना एक्सपेंडेड अगर बात करें तो 79 सेंटीमीटर मांगा गया है मेल कैंडिडेट के लिए। अब हम बात करें प्लानिंग ऑफ एग्जामिनेशन की तो यहाँ पर दो स्टेज में आपका एग्जाम डिवाइड किया गया है। पहला जो स्टेज होगा वो प्रीलिम्स एग्जाम का होगा और दूसरा जो होगा वो मेन एग्जाम का होगा। तो जो आपका प्रीलिम एग्जाम होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है, देख सकते हो ऑब्जेक्टिव टाइप आपका यहाँ पर होने वाला है। और जो आपका मेन एग्जाम होगा वो रिटन होगा, ठीक है, रिटन एंड इंटरव्यू होगा दूसरा स्टेज में, देख सकते हो मेन एग्जामिनेशन के बारे में मेंशन है। तो आगे हम यहाँ पर सिलेबस देख लेते हैं। प्रीलिम एग्जाम का सिलेबस है, यहाँ पर देख सकते हो दोनों पेपर आपका 200 मार्क्स का रहेगा, मतलब दोनों ही पेपर 200-200 मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। यानी कि टोटल जो यहाँ पर पेपर होने वाला है वो आपका 400 मार्क्स का होने वाला है, जिसमें कि आपका जनरल स्टडी वन आएगा और जनरल स्टडी टू आएगा, ठीक है। तो जो आपके क्वेश्चन होंगे वो यहाँ पर मेंशन है उसके बारे में। All question of compulsory paper will be objective type, ठीक है, यानी कि सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। और हर एक पेपर के लिए, यानी कि पेपर वन होगा जो आपका जनरल स्टडी वन, उसके लिए आपको यहाँ पर दो घंटा दिया जाएगा, ये मेंशन कर दिया गया है। हम बात करें क्वेश्चन के बारे में तो क्वेश्चन आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो Selection list for the main examination shall be prepare on the basis of total marks obtain in the both paper, ठीक है। दोनों पेपर को मिलाकर आपका जो यहाँ पर मेन एग्जाम के लिए सिलेक्शन होगा वो यहाँ पर डिसाइड होगा। तो यहाँ पर प्रीलिम्स एग्जाम का सिलेबस भी मेंशन है, हम यहाँ पर सिलेबस भी देख पाएंगे। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन तो आप यहाँ पर देख ही सकते हो 400 का होगा। और यहाँ पर अगर हम नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो there will be no negative marking, ठीक है। आपका यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाला है प्रीलिमिनरी एग्जाम में, ये एक अच्छी बात है, ओके। अब नीचे देख सकते हो जनरल स्टडी 1 और जनरल स्टडी 2 की यहाँ पर जो सिलेबस है वो मेंशन है। तो पहले आप यहाँ पर जनरल स्टडी 1 की देख लो जिसमें 2 घंटा आपको दिया जाएगा। यहाँ पर हिस्ट्री ऑफ इंडिया से क्वेश्चन रहेगा, टॉपिक आपका मेंशन है 15 मार्क्स का इससे क्वेश्चन रहेगा। फिर हम देखें तो ज्योग्राफी ऑफ इंडिया से भी यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, 10 क्वेश्चन यहाँ से रहेंगे आपके, ठीक है। आप देख सकते हो जनरल ज्योग्राफी हो गया, फिजिकल ज्योग्राफी हो गया, ये सब यहाँ पर रहने वाला है। आगे हम बात करें तो आगे आपका इंडियन पॉलिटी से भी क्वेश्चन रहेगा, जैसे कि ऊपर मेंशन है, देख सकते हो यहाँ पे टॉपिक भी आपका मेंशन है, 10 क्वेश्चन आपके यहाँ से भी रहेंगे। फिर आपका इकोनॉमिक्स से भी क्वेश्चन रहने वाला है, देख सकते हो इकोनॉमिक्स से आपका क्वेश्चन रहेगा। सूटेबल डेवलपमेंट से आपका यहाँ पर क्वेश्चन रहने वाला है, कितना 10 क्वेश्चन रहने वाला है। फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बात करें तो 15 क्वेश्चन आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रहने वाला है। वहीं आगे चले हम तो देख सकते हैं यहाँ पर जनरल अवेयरनेस से भी क्वेश्चन रहेंगे, जैसा कि आपका यहाँ पर मेंशन है 10 मार्क्स का आपका रहेगा। फिर आपका यहाँ पर national and international current event जो होता है करंट अफेयर, वो आपका यहाँ पर 15 मार्क्स का पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी सारे आप यहाँ पर देख सकते हो जनरल क्वेश्चन जो रहेंगे मिसलेनियस यहाँ पर 15 नंबर 15 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। नंबर नहीं 15 नंबर ऑफ क्वेश्चन 15 है। अब हम जनरल स्टडी पेपर 2 की बात करें तो यहाँ पर झारखंड की हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद झारखंड का आंदोलन हो गया, ठीक है। तो ये सारे यहाँ पर रहेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर 8 क्वेश्चन है और यहाँ पर 7 क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन आपका 2 मार्क्स का है, ठीक है, ये मेंशन है यहाँ पे। और फिर यहाँ पर देख सकते हो झारखंड से जितने भी टॉपिक है सारे यहाँ पर मेंशन है आपके, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये आपका पूरा प्रीलिम एग्जाम का सिलेबस है। गाइस अब बात करते हैं मेन एग्जामिनेशन की। तो मेन एग्जामिनेशन में देख सकते हो यहाँ पर टोटल कितने पेपर है, तो टोटल यहाँ पर 6 पेपर है, ठीक है। आप देख सकते हो टोटल यहाँ पर कितने पेपर है, 6 पेपर है। और आपका 900 मार्क्स का एग्जाम होगा और 100 मार्क्स का आपका इंटरव्यू होगा। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर 1000 प्लस के 1050 आपका यहाँ पर मार्क्स रहेंगे, इंटरव्यू प्लस आपका मेन एग्जाम मिला के, ठीक है। जनरल स्टडी का जो पार्ट रहेगा वो क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा और 100 मार्क्स का आपका रहेगा। 3 आवर्स के यहाँ पर टाइम दिए जाएंगे एग्जाम के लिए। फिर आपको यहाँ पर जो लैंग्वेज है उसका देख सकते हो। तो यहाँ पर बात करें तो 150 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और 3 आवर्स दिए जाएंगे। डिस्क्रिप्टिव पेपर आपका ये होने वाला है। नीचे हम देखें तो नीचे देख सकते हो आपका सोशल साइंस रहेगा जिसमें कि 200 क्वेश्चन पूछे, 200 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। 3 आवर्स रहेगा और डिस्क्रिप्टिव पेपर ये भी आपका रहेगा।
और फिर आप यहाँ पर देख सकते हो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन रहेंगे, पॉलिटी से भी क्वेश्चन रहेगा, जिससे कि दो सौ दो सौ मार्क्स का यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा और डिस्क्रिप्टिव टाइप का आपका पेपर रहेगा। फिर इंडियन इकोनॉमी हो गया, उससे भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा। टोटल आपका यहाँ पर 200 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, डिस्क्रिप्टिव रहेगा। नीचे आपका जनरल साइंस है, जिससे यहाँ पर 200 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, ये भी आपका डिस्क्रिप्टिव रहेगा। टोटल आपका यहाँ पर 950 मार्क्स हो जाता है। तो ये आपका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है और आपकी सिलेबस है जो कि मैंने आपको यहाँ पर टोटली एक्सप्लेन कर दिया है। हम बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने का टाइमिंग क्या है, डेट क्या है। तो आपका यहाँ पर 15 तारीख से यानी कि 15 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा और आपका यहाँ पर 15 मार्च तक चलने वाला है ये, अगर हम बात करें फॉर्म फिलअप तो ठीक है। और नीचे देख सकते हो आप कब तक अपना परीक्षा का जो शुल्क है वो जमा करा सकते हो, तो उसके लिए यहाँ पर सोलह तीन दो हज़ार इक्कीस तक का टाइम आपका यहाँ पर दिया गया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा यहाँ पर भी, तो ऑनलाइन ही आपको यहाँ पर फॉर्म फिल करना है। अब जैसे इसकी फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगी तो उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। अप्लाई कैसे करना है ये भी आप ज़रा देख लो। हाउ टू अप्लाई आपके ये साइट है, इस पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। जो आपका वेबसाइट है W W dot J P S C dot G O V dot in पर जाकर आप यहाँ पर वेबसाइट पे जाकर अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो गाइस। आई होप गाइस कि जो भी डाउट्स होंगे सारे क्लियर हो गए होंगे इसके रिगार्डिंग। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लो, मैं आपको ज़रूर से रिप्लाई करूँगा कि क्या आपका यहाँ पर डाउट का सोल्यूशन है। तो गाइस मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.